कहानी सुनो, कहानी सुनो, सब याद रहेगा। हाँ जी, सब याद रहेगा। जी हाँ, कहानियाँ सुनना सुनाना हमारे देश भारत की बहुत पुरानी, सदियों से चली आ रही सांस्कृतिक विरासत है। हमेशा से ही कहानियों के माध्यम से हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ सिखाया है। और आज इसी कड़ी में मैं आपको सिखाने आ रही हूँ अपनी VARNAMALA Ka सफ़र। जी हाँ, हमारी हिंदी की VARNAMALA, जिसको याद रखना प्रत्येक विद्यार्थी के लिए बहुत ही टेढ़ी खीर होती है, लेकिन नहीं, कभी-कभी ये टेढ़ी खीर भी आसान हो जाती है जब उसको कुछ रोचक तरीके से याद किया जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं कहानी की। हिंदी देश, हिंदी देश जहाँ के राजा थे वर्ण और रानी का नाम माला। वर्ण माला वैसे तो बहुत ही सुखी संपन्न समृद्ध राज्य के स्वामी थे, लेकिन एक कसक, एक दुख उनमें मन में हमेशा रहता था, और वो था उनकी संतानें। उनकी दो संतानें थीं, स्वर और व्यंजन। लेकिन पूरे राज्य में जिस तरह से एकता और भाईचारे का साम्राज्य था, उन दोनों भाइयों में कतई नहीं था, बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता था। वे दोनों पूरे छत्तीस के आंकड़े थे, एक दूसरे के विपरीत, एक दूसरे को काट खाने को दौड़ते थे। बिल्कुल हमेशा लगातार लड़ाई झगड़ा उनमें होता रहता था, और ये बात राजा और रानी को अंदर तक बहुत दुख देती थी। कोशिश करते थे कि किसी तरह ये दोनों मान जाएं, किसी तरह इन दोनों का आपसी प्रेम बरकरार हो जाए, वापस आ जाए, लेकिन असफल रहते थे। उन दोनों का बैर इतना बढ़ चुका था कि उन्होंने अपने माता-पिता के साथ रहना भी छोड़ दिया। दोनों ने अपने माता-पिता के अगल-बगल में एक दूसरे से विपरीत एक-एक महल बनवा लिया और उसी में ही रहने लगे। राजा रानी बहुत कष्ट में थे, लेकिन बेचारे विवश थे। उन्हें कुछ समझ में नहीं आता था कि किस प्रकार इनका प्रेम वापस लाया जाए। और घर में जब लड़ाई झगड़े का माहौल होता है तो आप भी जानते ही हैं ना कि पड़ोसी लोग, दुश्मन लोग उसका फायदा उठाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ। इस तरह की खबर जब पड़ोस के इंग्लिश राज्य में पहुंची तो वहां का राजा अल्फाबेट बहुत खुश हुआ। वो तो कब से इस मौके की तलाश में था कि उसे कोई मौका मिले जिससे वो हिंदी राज्य पर विजय हासिल कर पाए।
और इस समय जब चूंकि दोनों भाई स्वर और व्यंजन लड़ाई झगड़े में ही लगे हुए थे तो उसको एक मौका मिल गया। अरे वो तो अपनी लड़ाई झगड़े में ही लगे रहेंगे, हम किसी न किसी तरह से इस राज्य पे विषय हासिल कर ही लेंगे। तो भाई तुरंत युद्ध की तैयारी की जाए। जब राजा वर्ण को इस बात की खबर लगी कि पड़ोसी देश युद्ध के लिए, हमले के लिए तैयारी कर रहा है, तो वे अंदर तक बेचैन हो गए। क्या हुआ? हमारे पुत्र तो इस प्रकार लड़ते रहते हैं, किस प्रकार से हम सेना को संयोजित करेंगे, उनको एक करेंगे और किस प्रकार युद्ध होगा, किस तरह से हम उनका सामना कर पाएंगे, कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। तो आखिर जैसा कि यह सदियों से होता आया है, उन्होंने कुलगुरु की शरण में जाने की सोची। वे कुलगुरु की शरण में पहुंचे, लेकिन कुलगुरु परम सिद्ध महात्मा ज्ञानी थे, वो सब पहले से ही जानते थे। उन्होंने कहा, चिंता मत करो, तुम दोनों आराम से महल वापस लौट जाओ और कल सुबह स्वर और व्यंजन को किसी भी तरह मेरे पास भेज दो। अब राजा रानी चिंता में पड़ गए। ये स्वर और व्यंजन तो एक दूसरे को देख के कतई बिल्कुल नहीं जाएंगे, क्या किया जाए? फिर उन्होंने एक युक्ति सोची। राजा वर्ण गए स्वर के पास और रानी माला गई व्यंजन के पास और उन दोनों को अलग-अलग समझाया और किसी भी तरह राजगुरु के आश्रम में जाने के लिए मना लिया। वे दोनों अलग-अलग रथ पे सवार होकर कुलगुरु के आश्रम में पहुंच गए। आश्रम में जब वे पहुंचे तो कुलगुरु ने उन्हें साथ-साथ बैठने के लिए एक आसन दे दिया, लेकिन वे दोनों तो एक दूसरे के साथ बैठ ही नहीं सकते थे। लेकिन राजगुरु ने कहा, यदि तुम में देश प्रेम का लेश मात्र भी बाकी है, यदि तुम में देश प्रेम का लेश मात्र भी बाकी है तो यहीं इसी आसन पे तुम दोनों साथ बैठोगे, वरना तो तुम्हारे ऊपर संकट के बादल मंडरा ही रहे हैं, तुम खुद तो मरोगे ही, अपने पूरे राज्य का भी सर्वनाश कर दोगे। ये सुनकर दोनों चिंतित हो गए, क्योंकि कहीं ना कहीं देश प्रेम की भावना उनके अंदर गहरे तक बैठी हुई थी। उन्होंने एक पल के लिए अपनी आपसी बैर को भुलाकर वहां पर बैठने का सोच लिया और दोनों सामने गुरुदेव के बैठ गए।
गुरुदेव ने कहा, तुम्हें पता है मैंने तुम्हें यहाँ क्यों बुलाया है? नहीं गुरुदेव, हमें जरा सा भी आभास नहीं है कि आपने हमें यहाँ क्यों बुलाया है। गुरुदेव बोले, आपके देश पर क्या संकट आया है ये तो पता है? बोले, हाँ ये तो हमें पता है, पड़ोसी इंग्लिश राज्य हम पर हमले की तैयारी कर रहा है। तो गुरुदेव बोले, तो तुमने क्या सोचा है, क्या करने वाले हो तुम अपने देश के लिए? दोनों बोले, गुरुदेव हम क्या कर सकते हैं? स्वर बोला, महाराज गुरुदेव मेरी तो ग्यारह संतानें हैं, अब ग्यारह संतानों से मैं क्या युद्ध लड़ पाऊंगा? तो व्यंजन बोला, अफसोस, मेरी तो तैतीस संतानें होते हुए भी बेकार हैं। क्यों? क्योंकि वो तो सारी की सारी लंगड़ी हैं, असमर्थ हैं, उनसे तो कैसे भी युद्ध नहीं जीता जा सकता। तो गुरुदेव बोले, बस यही तो मैं सुनना चाहता था। अब तुम खुद ही बताओ, स्वर तुम्हारी ग्यारह संतानें, लेकिन सिर्फ ग्यारह, और व्यंजन तुम्हारी तैतीस संतानें, लेकिन सारी की सारी लंगड़ी असमर्थ अक्षम। कैसे करोगे ये युद्ध? किस प्रकार जीत पाओगे इस युद्ध को? दोनों को कुछ भी समझ में नहीं आया, कैसे करें? उन्हें अपना सिर हिला दिया। गुरुदेव बोले, उपाय मैं बता सकता हूं, लेकिन अमल नहीं कर पाओगे तुम। जानता हूं मैं, बहुत कठिन है तुम्हारे लिए। तो वे बोले, नहीं गुरुदेव ऐसा नहीं है, हम अपने देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं, आप बताएं, हम बिल्कुल अमल करेंगे। गुरुदेव बोले, रहने दो रहने दो, साथ में बैठ तो पाते नहीं हो, अमल करोगे। बोले, नहीं नहीं गुरुदेव ऐसी कोई बात नहीं है, देश हमारे लिए इससे भी ऊपर है, आप जैसा कहेंगे हम वैसा करेंगे। सोच लो, यदि उपाय सुनने के बाद तुमने उस पे अमल नहीं किया तो तुम अपनी पत्नी अपनी संतानों समेत इसी समय नष्ट हो जाओगे, मृत्यु को प्राप्त हो जाओगे। ये सुनकर दोनों एक पल को ठिठक गए, एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। लेकिन नहीं, कहीं ना कहीं देश प्रेम उनमें हिलोरे मार रहा था। उन्होंने कहा, नहीं गुरुदेव, आप इस बात की कतई चिंता ना करें। ठीक है, हम में आपस में बैर है, लेकिन वो देश से ऊपर नहीं है। हम अपने देश के लिए आपसी बैर को भी भुला सकते हैं। तो गुरुदेव बोले, ठीक है, लेकिन पहले प्रतिज्ञा करो कि तुम इस पर पूरी तौर पे अमल करोगे। दोनों तैयार हो गए और उन्होंने प्रतिज्ञा ले ली।
तो गुरुदेव बोले, स्वर तुम्हारी ग्यारह संतानें हैं और व्यंजन तुम्हारी तैतीस। लेकिन क्या कभी तुम लोग ने ये बात सोची है कि तुम दोनों एक दूसरे के पूरक हो? अकेले स्वर से भी कुछ नहीं हो सकता और अकेले व्यंजन से तो वैसे भी कुछ नहीं हो सकता। लेकिन यदि तुम दोनों मिल जाओ तो तुम असीम शक्ति बन सकते हो, असीमित हो, असीमित ताकत बन सकते हो। लेकिन गुरुदेव, ये कैसे हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। यदि तुम आज अभी इसी समय से अपने अपने महल को छोड़कर अपने माता पिता के साथ रहना शुरू कर दो, क्योंकि ये बात तो जगत विदित है कि एकता में शक्ति होती है और तुम्हें अब बस एक होना है। जब स्वर और व्यंजन तुम आपस में मिलोगे तो तुम असीम शक्ति बन जाओगे। तुमसे पैदा होंगे अनगिनत अक्षर लाखों करोड़ों की संख्या में, जो इस देश को बचाने के लिए काफी है। लेकिन गुरुदेव, क्या सच में ऐसा हो जाएगा? गुरुदेव बोले, शंका ना करो वत्स, मैं भविष्य देख सकता हूँ और मुझे सब कुछ साफ साफ दिखाई दे रहा है। जाओ और जैसा मैंने कहा है वैसा ही करो। खुद ही देखना दो दिन के अंदर क्या होता है। फिर क्या था, स्वर और व्यंजन ने गुरुदेव को प्रणाम किया और वापस लौट चले। लेकिन इस बार अंतर था, एक रथ खाली आया और एक रथ में दोनों भाई गए। जब राजा रानी वर्णमाला ने उन दोनों को एक रथ में एक साथ आते हुए देखा तो उनके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। उनका मन हर्षित हो गया। आखिर गुरुदेव ने हमारा लंबे समय से सोचा हुआ काम कर ही दिया। हम दोनों तो इन्हें एक नहीं कर पाए, लेकिन गुरुदेव ने आज इन्हें एक कर दिया। हम उनके बहुत बहुत आभारी हैं। वे दोनों स्वर और व्यंजन महल में पहुंचे, माता पिता को प्रणाम किया और बहुत बहुत क्षमा याचना की कि हम वापस आपके साथ रहने आना चाहते हैं। राजा रानी तो चाहते ही ये थे, उन्होंने तुरंत उनको आशीर्वाद दिया और बच्चों समेत घर वापस आने को कहा। बस दूसरे दिन सुबह सुबह राजा वर्ण और रानी माला के महल में चहल पहल मच गई। आखिर चवालीस संतानें उनके घर में खेल रही थी और उन चवालीस संतानों के मिलते ही इतने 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 अक्षर बने कि दो दिन में ही असीमित अक्षर वहां पर घूमते दिखाई देने लगे।
राजा और रानी देखकर फूले नहीं समा रहे थे और लख लख धन्यवाद अपने गुरुदेव को दे रहे थे और साथ में इंग्लिश राज्य का भी आभार मान रहे थे। आखिर उसी के डर की वजह से तो स्वर व्यंजन एक हुए थे। सही समय देखकर राजा वर्ण ने गुप्त सभा बुलाई। इस सभा में उन्हें अपनी युद्ध नीति तैयार करनी थी। सभी सभा में पहुंचे और राजा वर्ण ने सबको उनके उनके विभाग सौंपने शुरू किए। स्वर की संतान यानी स्वर के पौत्र अयोगवाह को गुप्तचर विभाग दिया जाता है और इनकी जिम्मेदारी रहेगी कि पड़ोसी गतिविधियों को ये बिना रुके, बिना देरी किए राजा तक तुरंत पहुंचाए। अब बारी है संयुक्ताक्षर की, जो व्यंजन की पौत्र हैं। इन्हें सेनापति बनाया जाता है। व्यंजन के ही एक दूसरे पौत्र संयुक्त व्यंजन की जिम्मेदारी है हमारे देश की भीतरी हलचल की जानकारी राजा को देना। वाह, क्या निर्णय लिया है, वाह वाह वाह, सब साधुवाद करने लगे। लेकिन अभी काम खत्म नहीं हुआ था। स्वर के सभी ग्यारह बेटों को युद्ध नीति बनाने का काम दिया गया। सेना के पांच विभाग बनाए गए और व्यंजन के पुत्र कु, चू, टू, तू, पु यानी क, च, ट, त और प को उनका प्रमुख बनाया गया। राशन व्यवस्था का काम य, र, ल, व को दिया गया और चिकित्सक का काम यानी घायलों की देखभाल का काम श, श, स और ह को दिया गया। ऐसा होते ही सब अपनी अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने में लग गए और सिर्फ एक हफ्ते में, सिर्फ एक हफ्ते में राज्य की काया ही पलट हो गई। लेकिन तभी अयोगवाह दौड़ता दौड़ता आया। महाराज, महाराज, एक बहुत जरूरी सूचना है। राजा वर्ण थोड़े चिंतित हुए, बोले क्या हुआ? महाराज चिंता ना करें, शुभ सूचना है। पड़ोसी राज बहुत घबरा गया है और शायद अब वो दोस्ती करना चाह रहा है। उसके इतने कहते कहते इंग्लिश राज्य के शांति दूत आते दिखाई दिए, वॉवल और कॉन्सोनेंट्स।
राजा वर्ण ने सम्मान के साथ उन्हें दरबार में बुलाया और आने का कारण पूछा। वॉवेल बोले, हमारे महाराज ने आपकी ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाया है, क्या आप उसे स्वीकार करेंगे? कॉन्सोनेंट्स ने कहा, हम आपके आपसी प्रेम, सहयोग और सद्भाव की भावना से बहुत प्रभावित हुए हैं और आपकी एकता ने हमें अंदर तक बेचैन कर दिया है और इसीलिए अब हम शांति चाहते हैं। राजा वर्ण तो स्वयं भी यही चाहते थे। आखिर लड़ाई झगड़ा किसे पसंद होता है? चारों ओर से साधुवाद, जय हो जय हो जय हो के जयकारे लगने लग गए। और चूंकि हम हिंदी वाले बड़े दिल वाले होते हैं तो हमने भी, यानी वर्ण और माला ने भी आगे बढ़कर इंग्लिश राज्य का दोस्ती का पैगाम खुले दिल से स्वीकार कर लिया। और अब सभी लोग, यानी इंग्लिश और हिंदी देश, आपस में मिलजुल कर दोस्तों की तरह साथ साथ खुशी से रहने लगे। तो बच्चों, आपने देखा पूरा भाषा का सफर हो गया, पूरी VARNAMALA आ गई, कई सारे व्याकरण तत्व भी आ गए, VARNAMALA में जितने नाम होते हैं वे आ गए, और आपको पता भी नहीं चला कि कब वो आपको याद भी हो जाएंगे। तो ध्यान रखें, हमारी VARNAMALA के दो भाग होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर यानी स्वतंत्र वर्ण जो किसी पर आश्रित नहीं होते, सक्षम होते हैं क्योंकि वो पूरे होते हैं। और व्यंजन तैतीस वर्ण, लेकिन सारे के सारे लंगड़े, ये स्वर पर ही आश्रित होते हैं, अपने बोलने के लिए, अपने पढ़ने के लिए, अपने लिखने के लिए, यानी स्वर और व्यंजन एक दूसरे के पूरक हैं। इनको एक और तत्व अयोगवाह इनका साथ देता है, इनको पूरी तौर पे पूर्ण करता है। जब कभी जरूरत होती है तो विसर्ग बन जाता है, कभी अनुस्वार और कभी अनुनासिक बन जाता है। व्यंजन में पांच वर्ग होते हैं, कु, चु, टु, तु, पु, यानी क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, ता वर्ग और प वर्ग। इसके अंदर जो व्यंजन आते हैं वो तो शायद हमें याद रहते हैं, लेकिन इनका क्रम हमें शायद कभी-कभी भूल जाता है। तो आइए एक और ही मज़ेदार रोचक लाइन मैं आपको बताती हूँ, पंक्ति आपको बताती हूँ, जिससे आपको इसको याद करने में सहूलियत रहेगी।
ध्यान से सुने, कोहली ने चहल को टमाटर तोड़ते पकड़ा। अब यहाँ से कारक शब्द हटा दें तो कोहली, चहल, टमाटर तोड़ते और पकड़ा, ये पांच हमारे पांचों वर्गों के प्रथम वर्ण को बताते हैं। तो इसको याद करने से आपको वर्णों का क्रम याद हो जाएगा, जो हमारे पांच वर्ग हैं उनका क्रम याद हो जाएगा और इस प्रकार आप उन पांच वर्ग में अंदर के वर्णों को अच्छे से याद कर पाएंगे। ध्यान रहे कि राशन व्यवस्था य, र, ल, व ने संभाली थी और चिकित्सा सेवा श, श, स, ह ने संभाली थी। इसके अतिरिक्त संयुक्ताक्षर थे जो सेनापति थे और संयुक्त व्यंजन थे जिन्होंने देश की हलचल की जिम्मेदारी अपने ऊपर ली थी। तो इस तरह से यदि आप अपनी VARNAMALA को याद करेंगे तो बेफिक्र रहिए, आप बहुत आराम से उसको याद कर पाएंगे, बहुत अच्छे से उसको याद कर पाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके दिमाग में हर एक शब्द के पीछे का एक मनोरंजक तत्व मौजूद होगा। आशा करती हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी। अगली कहानी में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।